नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, paramedical और नर्सिंग के number one platform study with Ritesh में आपका हार्दिक स्वागत है। प्यारे बच्चों, Bihar paramedical 2024 का रिजल्ट तो जारी होगा ही होगा, एक से दो दिन में आपका रिजल्ट आ जाएगा। लेकिन रिजल्ट आने के बाद बच्चों को कंफ्यूजन होता है रैंक कार्ड समझने में, क्योंकि बच्चे अपना रिजल्ट तो डाउनलोड कर लेते हैं, है ना, यानी रैंक कार्ड अपना डाउनलोड कर लेते हैं, उसके बाद बच्चों को समझ में नहीं आता ओपन रैंक क्या है, वुमेन रैंक क्या है, सर हमारा यूआर में इतना रैंक है, कैटेगरी में इतना रैंक है, तो हमें कौन सा कॉलेज अलॉट होगा, हमें कौन सा कोर्स मिलेगा, है ना, सारी चीजें जानेंगे आज किस वीडियो में। तो देखिए रैंक कार्ड क्या है इसे समझेंगे, उसके बाद गवर्नमेंट कॉलेज कितने रैंक तक वाले बच्चों को मिलता है, पीएम ओपन रैंक क्या है, वुमेन रैंक क्या है और काउंसलिंग कैसे करना है, ठीक है, हर एक चीज को अच्छे से आज समझने वाले हैं भाई, वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो देखिए मेरे पास एक स्टूडेंट का रैंक कार्ड है, जैसे कि आप देख सकते हैं, ठीक है। तो अब रैंक इनका देख सकते हैं, देखिए यहाँ पे लिखा है डीसीसी paramedical ओपन रैंक, यानी ये ओपन रैंक है। यहाँ पे देखिए शुरू में आपको ओपन रैंक शो होगा, ठीक है, यहाँ पे ओपन रैंक है और उसके बाद इनका नाम सोनी है, गर्ल्स है, तो यहाँ पे वुमेन रैंक शो होगा, यानी डीसीसी paramedical वुमेन रैंक, तो ये हमारा वुमेन रैंक है। तो अब आपको ओपन रैंक के थ्रू कॉलेज मिलता है या फिर वुमेन रैंक के थ्रू कॉलेज मिलता है, बहुत से बच्चों को ये नहीं पता। देखिए पहले क्या होता था ना, पहले वुमेन कैटेगरी से यानी वुमेन के थ्रू कॉलेज मिलता था, यानी वुमेन अगर आप गर्ल्स हो तो आपको वुमेन, अगर आप गर्ल्स हो तो आपको वुमेन रैंक के थ्रू कॉलेज मिलता था। लेकिन अब हुआ क्या है, कुछ सालों से, है ना, एक दो सालों से देखा जा रहा है कि आपको जब जो कोर्स अलॉट होता है ना, जो भी काउंसलिंग के बाद जो भी कोर्स अलॉट होता है, जिस भी कॉलेज में आपका एडमिशन होता है, तो वहाँ पे डायरेक्टली लिखा हुआ आ जाता है कि आपको ओपन रैंक के थ्रू मिला है, ठीक है। तो अब जो है वुमेन रैंक के थ्रू कॉलेज नहीं मिलता, तो आपको ओपन रैंक में देखना है, ओपन रैंक में आपको देखना होगा। रैंक कार्ड जैसे ही आता है तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर होगा, रोल नंबर होगा, कोर्स ग्रुप paramedical होगा, उसके बाद नेम रहेगा, फादर नेम रहेगा, mother name, category BC, gender female, date of birth, ठीक है। इसके बाद आपको इसमें देखना है किसमें ओपन कैटेगरी वाइज रैंक देखना है। तो देख सकते हैं इनका यूआर में अठारह रैंक था, बहुत अच्छा रैंक था, इनको एनएमसीएच मिला है, बीसी में ग्यारह रैंक था और आरसीजी में सोलह रैंक था, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं ओपन में, लेकिन वुमेन में देखा जाए तो और बढ़िया रैंक था इनका। लेकिन इनको जो मिला था बच्चों वो किसके थ्रू मिला था, ओपन रैंक के थ्रू मिला था, ठीक है। तो अब मैं आपको बताऊंगा कि देखो अगर आप यूआर कैटेगरी से हो, अगर आप अनरिजर्व यानी यूआर कैटेगरी से हो तो कितने रैंक तक वाले बच्चों को जीएनएम मिलेगा। फिर उसके बाद मैं एएनएम का भी बताऊंगा क्या cutoff जाएगा। फिर उसके बाद अदर कोर्सेज जो भी हैं जिन्हें बॉयज और गर्ल्स दोनों कर सकते हैं, उसका भी मैं बताऊँगा कि कितना cutoff जा सकता है, ठीक है। तो आइए यहाँ पे देखते हैं। तो आपको ओपन रैंक में देखना है, जैसे ही रैंक कार्ड आएगा ना, रिजल्ट आएगा आपको, तो कुछ इस तरीके का आप जब डाउनलोड करोगे ना रिजल्ट, तो कुछ इस तरीके का रिजल्ट डाउनलोड होगा। तो आपको ओपन रैंक में देखना है। ओपन रैंक में क्या देखना है, देखिए यहाँ पे ध्यान से समझना है। अगर आपको जीएनएम चाहिए, मन में बैठा लिए हो कि हमें जीएनएम चाहिए, तो आपको पीएम ओपन रैंक में देखना है। अगर आप यूआर कैटेगरी से हो, जनरल में आते हो, तो यूआर में अगर 2500 रैंक तक है ओपन में, पीएम ओपन में देखना है, ओपन में अगर आपका 2500 रैंक तक है तो इजीली मिलेगा जीएनएम, ठीक है। या फिर अगर आपका बीसी कैटेगरी है, ठीक है, तो बीसी कैटेगरी में अगर आपका 800 रैंक तक है तो इजीली मिल जाएगा जीएनएम, ठीक है। अगर आपका ईबीसी है कैटेगरी और 1000 रैंक तक है तो मिल जाएगा। एससी में 900 रैंक तक वाले को मिलेगा, एसटी में 50 रैंक, आरसीजी में 200 रैंक, ईडब्ल्यूएस में 400 रैंक, डीक्यू में 200 रैंक। तो देखो यूआर रैंक तो शो होगा ही होगा, ठीक है, यूआर रैंक शो होगा, लेकिन आप ये देखना कि आप किस कैटेगरी से हो। अब भाई जो जनरल वाले बच्चे हैं उनका तो यूआर में ही दिखाएगा, है ना, लेकिन बहुत से ऐसे बच्चे हैं जो बीसी कैटेगरी से आते हो, तो वहाँ पे बीसी रैंक भी आपका दिखाएगा, तो वहाँ पे आपको जो कॉलेज मिलेगा वो बीसी से मिलेगा, कैटेगरी से मिलेगा। या अगर आपका ईबीसी तो ईबीसी रैंक देखना है आपको, ठीक है। आपका जो भी कैटेगरी है सबसे पहले कैटेगरी रैंक देखना है कितना है, और किसमें देखना है, ओपन रैंक में ही देखना है। ओपन रैंक में जैसे यहाँ पे देखो इनका ओपन रैंक में ही, या बीसी है तो बीसी में देखो 11 रैंक है, ठीक है। यूआर में भले 18 है लेकिन बीसी में 11 है, तो इनको बीसी से आराम से मिल जाएगा, यूआर से भी मिल ही जाएगा, इनको कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन सबसे पहले बोर्ड क्या करेगा, इनके कैटेगरी से इनको देने का कोशिश करेगा, ठीक है। तो कैटेगरी में अगर सीट फुल हो जाता है तब यूआर से होता है, ठीक है। तो यहाँ पे पहले कैटेगरी से कॉलेज अलॉट किया जाता है। तो आपको भी जो अपना कैटेगरी में देखना है, अगर आपका बीसी है तो ओपन रैंक में बीसी में देखिए 800 के नीचे है, अगर आपका रैंक 800 के नीचे मिल जाएगा। अगर आपका एससी कैटेगरी है, ठीक है, तो एससी में अगर आपका 900 रैंक के नीचे है तो मिल जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से आप देख सकते हैं। और बच्चों काउंसलिंग के लिए भी जो है हमारी टीम आप लोगों के साथ जुड़ी रहेगी। काउंसलिंग के लिए नंबर भी दिया गया है, अगर आपको हमारी टीम से काउंसलिंग करवाना है तो इसी नंबर पर मैसेज कीजिएगा। अगर आप हमसे काउंसलिंग करवाते हो तो फ़ायदा ये होता है कि अगर आपका रैंक अच्छा होता है ना तो आपको आपका मन चाहा कोर्स मिल जाएगा मन चाहे कॉलेज में, क्योंकि बहुत से बच्चों का रैंक तो अच्छा होता है लेकिन उनका काउंसलिंग जो है सही तरीके से नहीं हो पाता है। साइबर वाले के पास चले जाते हैं, वो उल्टा फुल्टा, प्राइवेट कॉलेज भी बहुत से आते हैं, है ना, इसमें वो तो वो सब क्या करते हैं, प्राइवेट कॉलेज भी ऐड कर देंगे, तो आपको गवर्नमेंट कॉलेज ना मिलके प्राइवेट कॉलेज अलॉट हो जाता है। बहुत बच्चों के साथ हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप हमारी टीम की मदद से काउंसलिंग करवाना चाहते हैं तो ये नंबर दिया गया है, या एक और नंबर आपको दे देते हैं, eight one double zero six nine six five eight four. तो ये काउंसलिंग कब होता है, रिजल्ट आने के बाद। रिजल्ट आने के बाद आपका काउंसलिंग डेट निकाला जाता है। उसमें होता क्या है कि उसमें आपको कॉलेज को सिलेक्ट करना होता है, ऐड करना होता है। उसके बाद जो है बोर्ड आ, मतलब देखता है कि आपको आपके रैंक के अनुसार कौन सा कॉलेज अलॉट करना चाहिए, ठीक है, और उसी बेसिस पे आपको कॉलेज मिलता है। तो फिलहाल अभी ये देखो, और टोटल सीट जो है जीएनएम में देख सकते हो 1538 है, ठीक है। अब बात करेंगे, अब जिन बच्चों का रैंक अगर ज़्यादा आता है, सोचो यूआर में 5000 आया, 6000 आया, 7000 आया, ओपन रैंक में ही देखना है, ठीक है। अब मान के चलो, अब जिन भी बहन लोग का, अभी बहन लोग के बारे में हम बात कर रहे हैं, गर्ल्स लोग के बारे में बात कर रहे हैं, तो अगर आपका देखिए यूआर में 7500 रैंक आया, ओपन में ही देखना है, यूआर में 7500 रैंक तक आया, बीसी में 2000, ईबीसी में 3000, एससी में 2800, एसटी में 180, आरसीजी में 550, ईडब्ल्यूएस में 1800, डीक्यू में 800, इतना रैंक तक आता है तो आपको एएनएम मिल जाता है, ठीक है। क्योंकि एएनएम में देख सकते हो टोटल सीट कितनी है, 4530 है, जो कि अच्छी ही है, ठीक है, काफी अच्छी संख्या में सीट है। तो देखिए अगर आपका रैंक ज्यादा है यूआर में, सोचो बहुत गर्ल्स ऐसी भी होंगी कि जिनका यूआर में आ गया, सोचो कि आपका यूआर में समझ लो कि आपका आ गया 12000, ठीक है, यूआर में तो 12000 आ गया, तो भाई यूआर से तो आपको नहीं मिलने वाला, आपको ओपन रैंक में ही देखना है, बार बार मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। तो अगर आपका यूआर में 12000 रैंक आ गया, लेकिन आपका कैटेगरी है मान के चलो एससी, तो एससी में अगर आपका 800 रैंक आ गया तो आपको इजीली मिल जाएगा। देखो एससी में 2800 रैंक तक वाले को मिला है एएनएम, तो आपको मिल जाएगा, ठीक है। अगर आपका सोचो कि यूआर में 12000 रैंक है, बहुत ज्यादा है, लेकिन बीसी में आपका आ गया 1300, 1400, 1500, 1600, तो इजीली मिल जाएगा, क्योंकि बीसी में 2000 रैंक तक वाले को मिला है। हो सकता है यूआर में भले ही आपका रैंक ज्यादा हो, लेकिन अगर आपका कैटेगरी बीसी है, ईबीसी है, एससी है, एसटी है, तो आपको कैटेगरी से मिलेगा, यूआर से नहीं मिलेगा, ठीक है। यूआर में भले कितना हो, हो सकता है 20,000 हो, लेकिन कैटेगरी एसटी हो, एससी हो, ईबीसी हो, तो अगर मान के चलो एससी कैटेगरी है, अगर आपका रैंक 1300, 1400 या 1500, 1600 या 2000 भी है ना, तो मिल जाएगा। देखो 2800 रैंक तक वाले को मिला है। बात को समझ रहे हो ना? चलिए बात को समझ रहे होंगे आप लोग। फिर से एक एग्जाम्पल लेता हूँ, मान के चलो कि आपका रैंक आया, ठीक है, और आपने पीएम ओपन रैंक में देखा कि आपका यूआर में सोचो कि 15,000 कुछ है, 15,000 है, मान के चलते हैं 15,000 है, लेकिन आपका कैटेगरी क्या है, बीसी है, तो बीसी में आपका रैंक जो है आ गया 1800, तो अब बताओ मिलेगा या नहीं मिलेगा? इजीली मिल जाएगा, क्योंकि पिछले बार बीसी में 2000 रैंक तक वाले को मिला है फर्स्ट राउंड में, ठीक है। तो यूआर में भले ही कितना हो, यूआर नहीं देखना है, कैटेगरी अपना देखो सर, कैटेगरी अपना चेक करो। तो कैटेगरी में चेक करना है, ओपन रैंक में देखना है कि अगर बीसी कैटेगरी है तो बीसी में अगर 1800 से 1900 2000 रैंक तक भी आता है तो मिल जाएगा, ठीक है, कैटेगरी देखना है। यूआर में कुछ भी हो उससे मतलब नहीं है। लेकिन हाँ, जो बच्चे यूआर कैटेगरी में आते हैं, अगर आपने ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट नहीं बनवाया है, ठीक है, तब आपको तो यूआर वाले बच्चों को यूआर में ही देखना होगा, है ना। चलिए सभी को क्लियर है। अब बात करेंगे ऐसे कोर्सेज की जिन्हें बॉयज़ और गर्ल्स दोनों कर सकते हैं, है ना, जैसे फार्मेसी हो गया, लैब टेक हो गया, ओटी असिस्टेंट हो गया, ऑप्थेल्मिक असिस्टेंट हो गया, है ना, सैनिटरी इंस्पेक्टर हो गया, उसके बाद रेडियोलॉजी, फिजियोथेरेपिस्ट, काफ़ी सारे कोर्सेज हैं। तो उनकी cutoff क्या जाती है, तो ऐसे कोर्सेज बॉयज़ और गर्ल्स दोनों कर सकते हैं। तो आपको भी ओपन रैंक में ही देखना है। यूआर में अगर आपका रैंक 5000 तक है तो मिल जाएगा, ईबीसी में 4000 रैंक तक है तो मिल जाएगा, बीसी में 2500 रैंक तक वाले को मिला है, एससी में 850 रैंक तक वाले को मिला है, ईडब्ल्यूएस में 650 रैंक, एसटी में 60 और आरसीजी में 250 रैंक तक वाले को मिला है। ठीक है, तो I hope आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। भाई एक बार जरूर बता देना आप लोग को क्लियर है ना, अब रैंक कार्ड यदि जारी किया जाता है तो आपको कंफ्यूजन तो नहीं होगा ना, एक बार जल्दी से हमें बता दीजिए आपको ये वीडियो कैसी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो इस वीडियो को लाइक करना, और जैसे ही रिजल्ट जारी होता है मैं एक बार फिर से आपको डिटेल्स में समझाऊंगा कि किस तरीके से आप लोग जो है मात्र कुछ ही मिनट में पता कर सकते हैं कि आपको कॉलेज मिलेगा या नहीं मिलेगा। ठीक है, चलिए मिलेंगे अगली वीडियो में।